तो और मेरे भाई यो क्याल चाले यार तो काफी टाइम से बहुत सारे लोग मेरे को बोल रहे थे दो तीन महीने पहले से मेरे को काफी सारे कॉमेंट्स आ रहे थे कि एज भाई क्लोज रेंज के ओपर वीडियो बनाओ तो यह वीडियो फर्स्ट पार्ट है एक सीरीस का जो मैं अग्रेक करने वाला हूं और थर्ड पार्ट जो की सबस्ते जरूरी होने वाला है तो बिना टाइम बर बात कि यार सीधा चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं तो अब इस सिचुईशन को ध्यान से देखो यहाँ पे मेरा टीम मेंट सामने अखेले खड़ा है और अभी उसके उपर चार के चार बंदे अंधार रश करने वाले और वो नौक होगा पर उसके बाद भी मैं चारो बंदों को टेक डाउन करता हूँ सिर्फ एक चीज़ को यूज़ करके तो यहाँ पे अगर आप लोग सोच रहे हैं कि मैंने प्रीफायर का यूज़ करा तो आप लोग सही सोच रहे हैं तो सबसे बड़ी चीज यही होती है किसी भी क्लोज रेंज सिच्वेशन में प्रीफायर क्योंकि जो एनिमीज होते हैं क्लासिक मैचेज में मोस्टली वो कभी भी प्रीफायर एक्सपेक्ट नहीं करते हैं वो बस अंधा रश करते हैं एक प्लेयर को नॉक करने के बाद बढ़ते हैं हमारे अगले टिप के तरफ जिसको बोलते हैं एक प्लोज रेंज में क्योंकि अगर आप एनिमी से फाइट ले रहे हो और आपके कैसे एंगल पर बंदा आ जाए कि जहां पर आपका कैरेक्टर उसका व्यू ब्लॉक कर दे तो आपको एम करने भी बहुत सारे जगाओं पर दिक्कत हो सकती है और उस वजह से अब अपना इजी सा क्लच या फिर इजी सी फाइट हग सकते हैं तो इस सिच्वेशन में तुम लोग ने नोटिस किया होगा कि मैंने नीचे जम करने से पहले ही एक बार एक बार एडवांटेज मिल सके और मैं आराम से दूसरे आले खिड़की पे जा सकूं प्लस मैं जैसी खिड़की से अंदर जाओं मेरा व्यू ब्लॉक ना हो और ये एक सिच्वेशन को भी ध्यान से देखना ज़रा याव मेरा टीममेट नॉक होता है और तबी इस सिच्वेशन में अगर मैं फपी ना भी स्विच करता तो मैं इस बंदे को इसरी टेक डाउन कर सकता था लेकिन मेरे को प्रिसाइस एम चाहिए था तो मैंने फपीप स्विच करा और एक बर इस सिच्वेशन को भी देख ले ना यार तो इस सिच्वेशन में अगर मैंने रूम में घुषने से पहले फपीप स्विच ना किया होता तो हो सकता था यह बंदा मेरे को प्रॉबबली आराम से मार लेता लेकिन मैंने फपीप स्विच करा ताकि मेरे करेक्टर व्यू ना ब्लॉक कर पाए सेकेंड बंदे को भी मारने से पहले मैंने फपीप इसलिए स्विच कर रहा था ताकि मैं जैसी घर से बाहर निकलू मेरे को प्रॉपर बाहर की इरिया का व्यू मिल पाए और मैं आराम से बंदे को स्पॉट करके किल चुरा सकूँ तो अब बढ़ते एक और के अगेस्ट भी बचा सकती है अगर आपने उसे मास्टर कर रखा है तो जैसे इस सिच्वेशन में देखना मेरा एक टीमेट नॉप ने और मेरे पर तीन बंदे पुछ कर रहे है तो यहां लास्ट वाले बंदे के पास डीबेस होने के बाद भी यह मुझे नहीं मार पाया अब इस सिच्वेशन को एक बार ही चेक आउट करना है यार क्योंकि यहां पर पाँच बंदे होते हैं जिनसे मेरे को फाइट लेनी होती है एक ही टाइम पर तो इन पाँच बंदों में से चार बंदे तो मुझे गोलियां टच भी नहीं कर आप है पर लास्ट वाले ने वन मुवमेंट थोड़ा सा चोक कर दिया था और मुवमेंट और भी जादा इंपोर्टेंट होती है काफी सारे सिच्वेशन पर आपको हेल्प कर सकती अगर आप पे हेल्थ नहीं है तब भी एक बार इस सिच्वेशन को चेक करो तो इस वीडियो का लाइक टार्गेट में रखने वालों 150 बट चिंता मत करो वीडियो अभी खतम नहीं है बढ़ते हमारे अगले टिप के तरफ जो है स्पीड एन एक्यूरसी सिर्फ दिखाने से और बताने से तो आपकी बढ़ेगी नहीं तो कुछ ड्रिल्स आपको जरूर करने पड़ेंगे उसके लिए तो मुझे अपने इंस्टा पे एक मेरा पुराना गेमपले मिला बदलब ट्रेनिंग ग्राउंड का एक बारी वो अगर इस वीडियो में जितनी चीज़े मैंने बताई है तुम लोगों ने प्रैक्टिस की और उसे मास्टर कर लिया तो भाई तुम्हारा क्लोस रेंज काफी है तक इंप्रूव होने आला है अब हर बारी हर सिच्वेशन में तो तुम फाइट्स नहीं जीत पाऊगे क्योंकि भाई कोई भी नहीं जीतता है क्योंकि लग पे भी गेम डिपेंड करता है लेकिन मोस्ट अदो फाइट्स तुम सर्वाइव करोगे यह मेरी गैरेंटी है तो मैं मिलता हूँ तुम लोग से अब सीधर नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई